यूपी के वतेपुर से एक चौंकाने वाली तस्वीर सामती आई है यहाँ ओचिक निरक्षन की दौरान दीएम साहिबा को अच्रानों गुस्सा आ गया उन्होंने एक शक्स को थपर जड़ दिया क्या है पूरा मामला आईए जानते हैं पतेपुर की DMC इंदुमती का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वायरल हो रहा है DMC इंदुमती एक शक्स पर भड़कती हुई दिखाई दे रही है इतना ही नहीं उन्होंने अपना आपाभिक हो दिया वो बेहधी नाराज दिखाई दी दरसल वो जिलाज शहरी विकास एजेंसी डूडा के ओफिस में औचक निरिक्षण के लिए पहुँची थी वो विभाग के अधिकारियों से बात कर रही थी डूडा कारियाले में निरिक्षण के दोरान एक शक्स के निकलते समय उनको धक्का लगा था इसके बाद तो डियम का पारा साथवे आसमान पर पहुँच गया उन्होंने शक्स को थपड तक जड़ दिया डियम साहिबा का गुस्सा देखकर शक्स घबरा कर पीछे हड़ जाता है लेकिन उनका गुस्सा शांत नहीं हुआ वो उस पर बुरी तरह ज़लाती रही कोई भी उन्हें रोकने का साहस नहीं कर पाया सभी लोग डियम के गुस्से को देखकर सक पका गए इसी दोरान वहाँ पर मौझूद लोग डियम सी इंदुमती का गुस्सा मोबाइल फोन पर रिकोर्ड करने की कोशिस करते हैं लेकिन डियम के साथ आए करमचारी उन्हें ऐसा करने से रोकते हैं इन दिनों जिला मुख्याले से लेकर तहसील के कारियालियों तक डियम सी इंदुमती लगातार ओचक निरिक्षन कर रही हैं सौंबारक उन्होंने सब रजिस्टरार ओफिस डूडा कारियाले और नगर पालिका में ओचक निरिक्षन किया जैसे ही वो डूडा ओफिस पहुची वहां हड़कम बच गया डियम को देख कर वहां लोग इधर उधर भागने लगे जब वो अपने अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दे रही थी तभी उन्हें धक्का लग गया और वो बुरी तरह आग बबूला हो गई वीडियो वाइरल होने के बाद टीयम की तरफ से एक प्रेस नोट जारी क्या गया है इसमें बताया गया है कि औचक निरिक्षन के तौरान दूडा ओफिस में तीन शक्स अनेतिक तरीके से दाखिल हुए थे वो मौके से भागने की कोशिस भी कर रहे थे इतना ही नहीं गोपनिये दस्तावेजों से छेड चाल हो रही थी जिसके लिए FIR करने के निर्देश दिये गए है मामले पर DM की सफाई तो आई है लेकिन अब उनका गुस्से वाला वीडियो खूब वाइरल हो रहा है फोतेहपुर से News18 के लिए धारा सिंकी रिपोर्ट